अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? जैसा कि आप जानते हैं कि हमने लेसन नंबर सेवन पढ़ी थी अवर फूड, हम कौन कौन सा ग़िज़ा हम खाते हैं, क्या क्या हम खाते हैं। तो ये लेसन हमने कंप्लीट की है, आज हमें इसके क्वेश्चंस करने हैं। तो आप ध्यान से इन क्वेश्चंस की तरफ देखिए। पहला जो क्वेश्चन है, टिक द करेक्ट ऑप्शन. आपको जो लगेगा कि जो वाला जो ऑप्शन इन तीन ऑप्शंस में से, जो इन तीन तीन ऑप्शंस में से जो ऑप्शन आपको ठीक लगेगा आपको उसको टिक करना है। तो पहले हम पहला वाला स्टेटमेंट देखते हैं, tick the correct option. Mango, apple and banana और जो आम आप खाते हो, सेब आप खाते हो और केला और केला आप खाते हो, वो क्या है? वो फ्रूट्स है क्या, वो मेवे हैं क्या, वो वेजिटेबल्स है या सब्जियां हैं, या वो फूड ग्रेन्स हैं, मतलब दाल जैसे पल्सेस होती हैं वही। तो वो क्या है? फ्रूट्स है। तो इसमें आएगा फ्रूट्स को tick. We eat fruit, we eat food to get. हम फूड क्यों खाते हैं? क्या हम मेवे खा पाने के लिए फूड खाते हैं, क्या हम एनर्जी पाने के लिए फूड खाते हैं, या हम चॉकलेट्स पाने के लिए फूड खाते हैं? किसके लिए हम फूड खाते हैं? टू गेट एनर्जी. इसमें आएगा एनर्जी को टिक। पहले में आएगा फ्रूट्स को टिक, दूसरे में आएगा एनर्जी को टिक। तीसरा है आलमंड्स, और जो आलमंड्स बादाम हम खाते हैं वो क्या है? Dry fruit, vegetables, poultry food. वो क्या है? ड्राई फ्रूट। तो पहले में आएगा फ्रूट्स को टिक, दूसरे में आएगा एनर्जी को टिक और तीसरे में आएगा ड्राई फ्रूट्स को tick. We get wheat and rice from, हम जो वीट और राइस खाते हैं वो हम कहाँ से हासिल करते हैं? क्या हम एनिमल से हासिल करते हैं, प्लांट से या फिशेस से? वो हम प्लांट से हासिल करते हैं। तो इसके बाद जो बी वाला क्वेश्चन है, write T for true and F for the false statements. आपको जो लगेगा जो वाला स्टेटमेंट ठीक है आपको उसको आगे लिखना है टी, और जो लगेगा कि वो गलत है उसको लिखना है आपको आगे एफ। तो आप आराम से ध्यान से देखिए। We get different kinds of food from plants and animals. जो भी हम ग़िज़ा खाते हैं वो या तो हम प्लांट्स से हासिल करते हैं या तो वो हम एनिमल्स से हासिल करते हैं। तो ये बात सही है, इसको आएगा T. We get fruits, vegetables, food grains from plants. जो भी हम आ, मतलब फल खाते हैं, सब्जियां खाते हैं या फूड ग्रेन्स खाते हैं वो हम सिर्फ प्लांट्स से हासिल करते हैं, ये भी ठीक है। We should not wash our hands before eating. हमें हाथ अपने साफ़ नहीं करने चाहिए कोई भी खाना खाने से पहले, ये गलत है। और चौथा है we should eat while watching TV. हमें हम जब टीवी देखते होंगे तो उस टाइम हमें क्या करना चाहिए? हमें टीवी देखना चाहिए। नहीं, ये भी गलत है। तो तीसरा वाला क्वेश्चन है fill in the blanks with correct words from the box. आपको इस बॉक्स में से ठीक आ, सही ऑप्शंस उठा के इन ब्लैंक्स में डालने हैं। तो पहला है dash is a complete food, energy, milk, fresh water.
We should dash fruits before eating. We should wash. पहले में आएगा, दूसरे में आएगा wash. We need food because it gives us energy. तीसरे में आएगा energy. We should eat fresh fruits, fresh and clean fruits. पहले में आएगा मिल्क, दूसरे में आएगा we should we should dash fruits before, we should wash. पहले में आएगा मिल्क, दूसरे में आएगा वॉश, तीसरे में आएगा एनर्जी और चौथे में आएगा फ्रेश। समझ में आई आपको बात? अब ये वाले क्वेश्चन रह गए हैं, ये मैं आपको कल के लेक्चर में दिखाती हूँ। आज के लेक्चर में इतना ही, अल्लाह हाफिज़।